जय हिंद दोस्तों। तो हम लोग पॉलिटी का एक टॉपिक है विधानसभा, उसी पर हम लोग क्वेश्चन कर रहे थे। तो चलिए इस वीडियो में भी आगे हम देखते हैं कि क्या क्या क्वेश्चन है। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि विधानसभा का सत्र वर्ष में कम से कम कितनी बार आहूत किया जाना आवश्यक है? ऑप्शन ए एक बार, ऑप्शन बी दो बार, ऑप्शन सी तीन बार, ऑप्शन डी चार बार। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कम से कम दो बार, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा की बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए? ऑप्शन ए है कि एक माह, ऑप्शन बी दो माह, ऑप्शन सी तीन माह, ऑप्शन डी चार माह। तो ये अंतर छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधानसभा के सदस्य करते हैं या फिर विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं। तो इनका चुनाव होता है विधानसभा के सदस्य के द्वारा होता है। किसका? विधानसभा अध्यक्ष का। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अस्थायी विधानसभा अध्यक्ष यानी कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल, मुख्यमंत्री या निवर्तमान विधानसभा अध्यक्ष या फिर निर्वाचन आयोग। अस्थायी विधानसभा अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो ये होता है राज्यपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि विधानसभा अध्यक्ष को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? राज्यपाल, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या फिर निवर्तमान विधानसभा अध्यक्ष या फिर शपथ ग्रहण की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कि इसे शपथ ग्रहण करने की आवश्यकता नहीं होती, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है कि विधानसभा के निर्वाचन क्षेत्रों में अनुसूचित जाति और जनजातियों के प्रतिनिधियों के लिए सुरक्षित निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था है। ऐसे निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? सात सौ नब्बे, आठ सौ इक्यासी, ग्यारह सौ बयालीस या पंद्रह सौ पैंसठ। तो इनकी संख्या ग्यारह सौ बयालीस है। कितना है? ग्यारह सौ बयालीस है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर अपना त्यागपत्र किसको देता है? राज्यपाल को, राष्ट्रपति को, मुख्यमंत्री को या विधानसभा उपाध्यक्ष को?
तो विधानसभा अध्यक्ष जो अपना त्यागपत्र देता है किसको? विधानसभा उपाध्यक्ष को देता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधान सभाध्यक्ष को सभाध्यक्ष को किस प्रकार पद से हटाया जा सकता है? ऑप्शन है विधानसभा के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से पारित संकल्प द्वारा, और ऑप्शन बी है कि विधानसभा के सदस्यों द्वारा दो तिहाई बहुमत से पारित संकल्प द्वारा। ऑप्शन नंबर सी है कि विधानमंडल के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से पारित संकल्प द्वारा। ऑप्शन नंबर डी है कि विधानमंडल के सदस्यों द्वारा तीन चौथाई बहुमत से पारित संकल्प पद संकल्प पारित कर। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कि विधानसभा के सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से पारित करने के बाद जो है विधानसभा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा अध्यक्ष या उपाध्यक्ष को हटाने से संबंधित प्रस्ताव पेश करने के लिए कितने दिन पूर्व इसकी सूचना अध्यक्ष या फिर उपाध्यक्ष को देना चाहिए? ऑप्शन है चौदह दिन, ऑप्शन बी पंद्रह दिन, ऑप्शन सी इक्कीस दिन, ऑप्शन डी तीस दिन। तो इसका उत्तर हो जाएगा चौदह दिन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? विधानसभा, विधान परिषद, राज्यपाल, राष्ट्रपति। क्वेश्चन है कि राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो ये होता है विधानसभा के प्रति, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य अपने सदन की आज्ञा के बिना सदन के सत्र से लगातार कितने दिनों तक अनुपस्थित रहता है तो सदन उसे निष्कासित करके उसके स्थान को रिक्त घोषित घोषित कर सकती है। ऑप्शन है तीस दिन, ऑप्शन बी पैंतालीस दिन, ऑप्शन सी साठ दिन, ऑप्शन डी एक सौ दिन। तो इसका उत्तर हो जाएगा साठ दिन, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राज्य विधानसभा के सदन की बैठक के लिए गणपूर्ति है। ऑप्शन है कि तीस सदस्य अथवा कुल सदस्य का दसवां भाग जो भी अधिक हो। ऑप्शन बी है कि दस सदस्य अथवा कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग जो भी अधिक हो। ऑप्शन सी है कि सदन की कुल सदस्य संख्या का आधा भाग। ऑप्शन डी है कि सदन की कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग।
तो इसका उत्तर हो जाएगा कि दस सदस्य अथवा कुल सदस्य का, कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग जो भी अधिक हो, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि इस राज्य की विधानसभा के सत्रावसान के आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? ऑप्शन है राज्यपाल, ऑप्शन बी विधानसभा अध्यक्ष, ऑप्शन सी है मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी है विधि मंत्री। तो राज्य की विधानसभा के सत्रावसान का आदेश किसके द्वारा दिए जाते हैं? राज्यपाल के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा के सदस्य रहे बिना कोई भी व्यक्ति कितने दिनों तक मंत्री पद पर आसीन रह सकता है? तीन माह, छः माह, एक वर्ष या राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत। तो विधानसभा के सदस्य रहे बिना कोई भी व्यक्ति छः माह तक जो है वो मंत्री रह सकता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? ऑप्शन है राज्यपाल, ऑप्शन बी है निर्वाचन आयोग, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी है उच्च न्यायालय। तो विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन होता है निर्वाचन आयोग के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस राज्यपाल की विधानसभा में दो महिलाओं की नियुक्ति राज्यपाल कर सकते हैं? ऑप्शन है Jammu Kashmir, option B Sikkim, option C Manipur, option D Nagaland. तो इसका उत्तर हो जाएगा Jammu Kashmir, option number A हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है। ऑप्शन है ईसाई समुदाय से, ऑप्शन बी मुस्लिम समुदाय से, ऑप्शन सी है एंग्लो इंडियन समुदाय से, ऑप्शन डी है पारसी समुदाय से। तो इसका उत्तर हो जाएगा एंग्लो इंडियन समुदाय से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सत्य है? ऑप्शन है कि जम्मू कश्मीर विधानसभा की अवधि केवल छः वर्ष की होती है, जबकि अन्य राज्यों की विधानसभा की अवधि पाँच वर्ष होती है। ऑप्शन बी है कि राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा के परावर्त परिवर्तन की स्थिति में विधानसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी है कि राज्य विधानसभा का विघटन उसके गठन के बाद किसी भी समय किया जा सकता है, इसके लिए यह आवश्यक नहीं कि राज्य विधानसभा की बैठक हुई हो। ऑप्शन डी है कि उपयुक्त सभी।
एक बार फिर से देखिए ऑप्शन को। ऑप्शन ए कह रहा है कि जम्मू कश्मीर विधानसभा की अवधि केवल छः वर्ष की होती है, जबकि अन्य राज्यों की विधानसभा की अवधि पाँच वर्ष की होती है। ये सही है। ऑप्शन बी एक राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा का परिवर्तन की स्थिति में विधानसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये भी सही है। ऑप्शन सी है कि राज्य विधानसभा का विघटन उसके गठन के बाद किसी भी समय किया जा सकता है, इसके लिए यह आवश्यक नहीं कि राज्य विधानसभा का बैठक हुई हो, ये भी सही है। तो हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? तो ऑप्शन है राज्यपाल, ऑप्शन बी मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी विधानसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी है वित्त मंत्री। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? राज्य में तो ये करता है विधानसभा अध्यक्ष करता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राज्यों की विधानसभा को कितने समय समयावधि के लिए समय समय अवधि के अंदर संवैधानिक संशोधन विधेयक को स्वीकार अथवा अस्वीकार करना पड़ता है? ऑप्शन है चौदह दिन, ऑप्शन बी तीस दिन, ऑप्शन सी छः माह, ऑप्शन डी है कोई निश्चित सीमा नहीं है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा कोई सीमा नहीं है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस क्वेश्चन का फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में।